Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे अबाउट लाइट। ये class 8 Science का टॉपिक है। सो, लाइट क्या होती है? जैसे कि मैं आपको अभी विजिबल हूँ क्योंकि आपको मैं दिख रही हूँ बिकॉज लाइट जो मुझ तक आई वो रिफ्लेक्ट होकर आपको आपके आईज के थ्रू दिख रही है। क्या मैं एक ऐसे ऑब्जेक्ट हूँ जिसकी खुद की लाइट है? नहीं, मैं तो सिर्फ यहाँ पे जो लाइट है उस जो मुझ पर पड़ रही है उसे रिफ्लेक्ट कर रही हूँ, तो आपको विजिबल हो पा रही हूँ। बट अगर मैं सन की बात करूँ तो सन तो एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसकी खुद की लाइट है। स्टार्स तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स हैं जिनकी खुद की लाइट है। यही अगर हम मून की बात करें तो मून केवल रिफ्लेक्ट करता है सन की लाइट जो उस पर पड़ती है। तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो कि खुद की लाइट नहीं पोजेस करते उन्हें हम नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स कहते हैं। और ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो कि दूसरों की लाइट उन पर पड़े और उसे रिफ्लेक्ट करे उनको हम कहते हैं इल्यूमिनेटेड ऑब्जेक्ट्स। तो अब हम बात करेंगे about how does this process of reflection takes place. Light मुझ तक आई, मुझसे रिफ्लेक्ट होकर आपको आपकी आंखों में गई तो आप, मैं विजिबल हो पा रही हूँ because I am reflecting the light that is falling on me. So this is how things are visible to you. तो अगर मैं आपको बोलूँ एक अंधेरे कमरे में चले जाएंगे तो अंधेरे कमरे में तो लाइट है ही नहीं, तभी तो आप वहाँ वॉक नहीं कर पाएंगे कॉन्फिडेंटली, आप इधर उधर चीज़ों से टकरा जाएंगे क्योंकि वहाँ लाइट नहीं है। तो किसी भी ऑब्जेक्ट पर लाइट पड़ नहीं रही और वो लाइट रिफ्लेक्ट कर नहीं रहा। So this is the concept of reflection, जिसकी की वजह से जो ऑब्जेक्ट्स है वो विजिबल होते हैं, या फिर वो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स हो जिनकी खुद की लाइट होती है तो भी वो विजिबल हो जाते हैं। सो, अब हम बात करेंगे लाइट जो है किस तरीके से हो सकती है एमिट, किसी भी ऑब्जेक्ट के द्वारा एमिट हो सकती है। जैसे कि मैं एक बल्ब की बात करूँ तो वो लाइट एमिट करता है। सिमिलरली अगर मैं अपनी खुद की बात करूँ तो मैं लाइट रिफ्लेक्ट कर रही हूँ। तो ये दोनों तरीके से एमिशन और रिफ्लेक्शन से विजिबिलिटी आ जाती है। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया। अब हम नेक्स्ट पढ़ते हैं लाइट रे जो किसी भी सरफेस को स्ट्राइक करती है उसको हम इंसिडेंट बोलते हैं, और इंसिडेंट होने के बाद जो वो सरफेस उसे रिफ्लेक्ट करता है तो उसे हम रिफ्लेक्टेड रे बोलते हैं। यानी लाइट आई तो इंसिडेंट और गई तो रिफ्लेक्टेड। तो आइए हम इसको और डिटेल में पढ़ते हैं थ्रू Laws of Reflection. तो अभी अभी हमने पढ़ा कि जो रे आई उसे हम बोलते हैं इंसिडेंट रे और जो रे रिफ्लेक्ट होकर गई उसे हम बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे। तो ये हो गई आपकी इंसिडेंट रे क्योंकि ये आई है यहाँ पर और एक सरफेस पे आकर ये यहाँ पर जो है यहाँ पर आकर ये टकराई और यहाँ से ये रिफ्लेक्ट हो गई है सरफेस के द्वारा। तो ये हो गई आपकी रिफ्लेक्टेड रे, और ये इस तरीके से रिफ्लेक्ट हो गई। अब ये जो सरफेस है इसके 90 डिग्री पे मैंने जो ये लाइन ड्रॉ करी है इसे हम बोलते हैं नॉर्मल। और according to the laws of reflection ये जो आपका नॉर्मल है, ये जो इंसिडेंट रे है और ये जो रिफ्लेक्टेड रे है, ये जो सरफेस है, ये सब एक ही प्लेन में लाई करते हैं। जी हाँ, ये हमें यहाँ दिखाई भी दे रहा है। और ये जो एंगल है ये है एंगल ऑफ इंसिडेंस, और ये जो एंगल है थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं एंगल को, और थीटा आर इसीलिए लिखा है क्योंकि ये है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो हमारा लॉ जो है वो क्या कहता है, angle of incidence is always equal to the angle of reflection. So this is the first law. Next is the incident ray, the normal and the point of incidence all lie in the same plane. तो आई होप ये इस डायग्राम के थ्रू आपको क्लियर है। अब हम एक एक्टिविटी स्टडी करेंगे जिसमें कि यहाँ पे हमने एक पेंट की बॉटल ली है और ये हमने एक प्लेन मिरर लगाया है और यहाँ पर हम देख रहे हैं इसकी इमेज बन गई है। Excuse me. तो ये हमारा ऑब्जेक्ट है और ये हमारा इमेज है। तो अगर मैं ध्यान से देखूँ, ये ऑब्जेक्ट से जो लाइट रेस टकराई वो यहाँ पर मिरर पे जाकर टकराई और मिरर से वो रिफ्लेक्ट हो गई और वो ऑब्जर्वर की आई पर जाकर जुड़ गई। What is this? This is the eye of the observer. तो ऑब्जर्वर को ये इमेज दिखाई दी। अब क्योंकि ये टकराने वाला सरफेस प्लेन मिरर है तो आई एम श्योर आप गेस कर पा रहे होंगे कि ये इमेज कैसी होगी। जी हाँ, ये इमेज इरेक्ट होगी। <clears throat> और उसके अलावा अगर मैं बात करूँ, ये जो इमेज है it will be as the same size as the object. उसके बाद अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट, तो जितना कि ये ऑब्जेक्ट मिरर से दूर है उतना ही पीछे इमेज होगी मिरर से। तो क्या आपको ये सारी चीज़ें याद आ रही है? ये हमने क्लास सेवन साइंस में भी पढ़ा था, जिसमें कि हमने डिटेल में पढ़ा था about plane mirror and reflection from the plane mirror. So क्या आपको ये याद है कि अगर आप मिरर के सामने लेफ्ट हैंड खड़ा करेंगे तो इमेज जो है वो राइट हैंड इरेक्ट करेगी?
जी हाँ, ये लेफ्ट का राइट होना is nothing but lateral inversion. इसको हम बोलते हैं लैटरल इन्वर्जन। तो प्लेन मिरर में जो इमेज बनेगी वो लैटरली इन्वर्टेड होगी। तो हम ये सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं प्लेन मिरर के बारे में और हम जानते हैं कि ये इमेज कैसी होती है, वर्चुअल इमेज। वर्चुअल इमेज होगी, लैटरल इन्वर्जन अंडरगो करेगी, यानी कि क्या, left becomes right and right becomes left. तो आई होप ये एक्टिविटी आपको एकदम क्लियर है। तो हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर लाइट के डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स पढ़ेंगे, जिसमें कि हम ये देखेंगे कि रिफ्लेक्शन क्या होता है और उसके और एप्लीकेशंस देखेंगे। Till then thank you. Hello everyone, welcome to Magnet Brains. I am Avneet Kaur और आज हम पढ़ेंगे अबाउट लाइट। ये class 8 Science का टॉपिक है। तो लाइट के बारे में हम पहले ही पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने रिफ्लेक्शन और Laws of Reflection के बारे में पढ़ा था, जिसका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था कि angle of incidence is equals to angle of reflection. तो इसी का यूज़ करते हुए आज मैं आपको पढ़ाऊंगी डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिफ्लेक्शन। तो रेगुलर और डिफ्यूज्ड ये दो टाइप के रिफ्लेक्शंस होते हैं। What do you mean by regular deflection, reflection and diffused reflection? तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो सरफेस है ये बहुत ही इरेगुलर है। अब Laws of Reflection तो वैलिड होंगे, ये लाइट रे आई रिफ्लेक्ट हुई, आई रिफ्लेक्ट हुई, हमेशा एंगल ऑफ इंसिडेंस तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के बराबर ही होगा। बट क्योंकि ये इरेगुलर सरफेस है तो आप देख सकते हैं कि ये जो रिफ्लेक्शन है ये कितना अनसिमेट्रिकल, अनइवन टाइप का हो रहा है, और ऐसे ही रिफ्लेक्शन को हम बोलते हैं डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन। वहीं अगर मैं नेक्स्ट बात करूं कि पैरेलल रेज किसी स्मूथ सरफेस से टकराएं तो वो एकदम सिमेट्रिकली इवन डायरेक्शन में जाती हैं और इसको हम बोलते हैं रेगुलर रिफ्लेक्शन। तो यहाँ पे भी, यहाँ तो हमें दिखाई ही दे रहा है that angle of incidence is equals to angle of reflection. So reflection from a smooth surface is known as regular reflection. तो I hope this is clear to you. और इरेगुलर सरफेस का जो था उसको हम इरेगुलर या डिफ्यूज रिफ्लेक्शन कहते हैं, ये तो हम पढ़ ही चुके हैं। So I hope this is clear to you कि इरेगुलर सरफेस से डिफ्यूज्ड या इरेगुलर रिफ्लेक्शन होगा और स्मूथ सरफेस से रेगुलर रिफ्लेक्शन होगा।
अब हम बात करेंगे मल्टीपल रिफ्लेक्शंस की। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि आ, आप अपने हेयर ड्रेसर की शॉप पे जाते हैं, बाल कटाने जाते हैं, आप बैठे हैं, सामने मिरर में आपको आपका फेस दिखाई देगा। आफ्टर द हेयर कट जो आपका नाई होता है वो क्या करता है, एक कांच लेता है और वो आपके पीछे जाता है, वो आपके पीछे जाता है और फिर आपको सामने वाले कांच में अपने बाल दिखाई देते हैं। What is this? Reflected ray can be reflected again, reflected light can be reflected again. क्योंकि जब मैं अगर आपसे बात करूं कि आप अपना फेस देख रहे हैं मिरर में, बट ये जो रिफ्लेक्टेड लाइट रे है ये पीछे वाले कांच पे पड़ी और पीछे वाले कांच में आपका जो है क्या दिख गया, हेयर कट दिख गया। So this is called reflected ray again got reflected and this was like two times reflection took place. और इसी की वजह से क्या हुआ, इसी की वजह से आप अपने बाल देख पाए वहीं बैठे बैठे। So this is an example. अब इसी की एप्लीकेशन हम देखेंगे पेरिस्कोप में। तो पेरिस्कोप भी यही करता है, वो दो प्लेन मिरर्स का यूज़ करता है और उससे मल्टीपल रिफ्लेक्शन की वजह से क्या होता है वो हम अभी देखेंगे। Reflection from two mirrors enables you to see the objects which are not visible directly. तो आप ये जानते हैं सामने एक कांच है, बट जो पीछे वाला कांच है उससे जब रिफ्लेक्शन हुआ तब आपको आपके बाल दिखाई दिए, क्योंकि सामने वाले कांच में तो पहले आपको आपका चेहरा ही दिखाई दे रहा था, बट जब पीछे भी कांच लगाया और वहाँ से भी रिफ्लेक्शन हुआ तो आपको आपके बाल भी दिखाई दिए। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया है। और इसी का एक, एक और एग्जाम्पल है पेरिस्कोप। और ये टाइप के जो मल्टीपल रिफ्लेक्शन है ये सबमरीन्स और टैंक्स में भी यूज़ किए जाते हैं। तो आइए हम नेक्स्ट देखते हैं। तो एक एक्टिविटी के थ्रू हम ये देखेंगे। तो image in a plane mirror parallel to each other. देखिए ये कैसी इमेज बन रही है प्लेन मिरर में, तो ये कैसे होता है आइए देखते हैं इस एक्टिविटी के थ्रू। हमने दो प्लेन मिरर्स लिए, हमने दो प्लेन मिरर्स लिए और उन्हें 90 डिग्री एंगल पे एक दूसरे के एजेस टच करते रख दिया, यानी कि ऐसे। और हमने क्या किया, हमने यहाँ पर एक कॉइन रखा या फिर एक कैंडल रखा, कोई भी ऐसा एक ऑब्जेक्ट रखा। हम ये देखेंगे कि हमें उस कैंडल के बहुत सारे इमेजेस दिखाई देंगे इन दो कांच में। अगर मैं एंगल चेंज कर दूं इन दो कांच का, 90 डिग्री के 90 डिग्री के अलावा कुछ और कुछ और कुछ और एंगल कर दूं, तो मुझे बहुत सारी इमेजेस दिखाई देंगी उस कैंडल या उस कॉइन की। This is known as multiple reflection और ये प्लेन मिरर्स का जो एप्लीकेशन है ये पेरिस्कोप्स में भी यूज़ होता है। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई है कि कैसे मल्टीपल रिफ्लेक्शंस दिखाई दे सकते हैं। जैसे कि आप इस इमेज में भी देख सकते हैं, कैंडल के मल्टीपल इमेजेस आपको दिखाई दे रहे हैं। So this is known as multiple reflection. आप कॉइन भी रख सकते हैं, आप कैंडल भी रख सकते हैं, और एंगल चेंज करेंगे ना, एंगल चेंज करेंगे दोनों मिरर्स का और ऑब्जेक्ट को भले वहीं पे भी रखे रहने देंगे तो भी ऑब्जेक्ट की मल्टीपल इमेजेस आपको दिखाई देंगी। और यही जो है प्रिंसिपल कैलाइडोस्कोप में यूज़ होता है, पेरिस्कोप में यूज़ होता है। तो अब आइए अब हम देखते हैं कैलाइडोस्कोप कैसे वर्क करता है। तो आई एम श्योर आपने देखा होगा, आपने इस टॉय से खेला भी होगा जिसका नाम कैलाइडोस्कोप है। तो कुछ ऐसा दिखता है ये, और इसको बस हम अलग-अलग एंगल से देखते जाते हैं तो हमें अलग-अलग प्यारी प्यारी इमेजेस, पैटर्न्स, डिज़ाइंस दिखते जाते हैं। तो कैलाइडोस्कोप बनता कैसे है? सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको तीन मिरर्स लेने हैं, तीन प्लेन मिरर्स, और उनको एक ट्रायंगुलर पिरामिड के फैशन में जोड़ देना है। यानी कि जैसे कि हम एक हट बनाते हैं इस तरीके से, हमने एक हट बनाई और हमने नीचे भी एक प्लेन मिरर लगा दिया, तो क्या बन गया, ये एक पिरामिड बन गया। अब इस पिरामिड को जो है हमने यूज़ किया कैलाइडोस्कोप में। आइए देखते हैं कैसे। एक लॉन्ग सिलेंड्रिकल ट्यूब में या कार्डबोर्ड की जो लॉन्ग सिलेंड्रिकल कार्डबोर्ड हमने लिया और उसमें हमने ये जो है हमारा पिरामिड जो है उसको हमने क्या किया, डाल दिया। और टॉप सरफेस पे, यहाँ पे जैसे ये टॉप सरफेस है, इस पे भी मैंने एक कार्डबोर्ड बॉक्स लगा दिया और उस कार्डबोर्ड पे मैंने होल कर दिया। तो मैंने इसको एक साइड से कैसे कवर किया, एक कार्डबोर्ड से, और उस कार्डबोर्ड पे होल कर दिया जिसके थ्रू मैं देखूंगी। और बैक साइड में मैंने क्या लगा दिया, एक प्लेन मिरर, और मैंने कुछ कलरफुल ऑब्जेक्ट्स भी डाल दिए उसके अंदर। तो क्या होगा, जब each time I move the kaleidoscope and I view through it, मुझे डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न्स दिखाई देंगे। एंड वो पैटर्न्स क्या होंगे, मल्टीपल रिफ्लेक्शंस का रिजल्ट होगा, क्योंकि जो हमने प्लेन मिरर्स यूज़ किए हैं उनके थ्रू बहुत सारे मल्टीपल रिफ्लेक्शंस होंगे जिसकी वजह से ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल डिज़ाइंस क्रिएट होते जाएंगे। So this is the principle of kaleidoscope. So I hope this is clear to you कि हमने क्या किया है। हमने ये अरेंजमेंट जो है सर्कुलर कार्डबोर्ड में फिक्स किया है, एक एंड को क्लोज कर दिया जिसमें हमने होल कर दिया है, उसके बाद हमने बाकी दूसरी एंड पे जो है प्लेन ग्लास का प्लेट लगा दिया है और इस पे जो है हमने छोटे-छोटे कलर्ड ग्लास के पीसेस रख दिए। तो क्या होगा, अब हम क्या करेंगे, जैसे ही उसको व्यू करेंगे तो मल्टीपल रिफ्लेक्शंस की वजह से हमें बहुत सारे पैटर्न्स दिखाई देंगे। तो आई होप कि आप खुद भी घर बैठे हुए अपना कैलाइडोस्कोप बना सकते हैं। तो this is how it looks and this is how it helps you to see the beautiful designs.
So I hope this is clear to you. Now हमने क्लास सेवन साइंस में पढ़ा था about sunlight being made up of seven colours, जिसका कि हमने शॉर्ट फॉर्म लर्न किया था VIBGYOR, violet, indigo, blue, yellow, orange, green. तो ग्रीन एंड रेड। तो ये जो आपका विबग्योर था, ये जो सेवन कलर्स थे, ये सेवन कलर्स रेनबो के भी होते हैं। तो अगर मैं कोई ऐसा ऑब्जेक्ट ले आऊँ जो कि वाइट लाइट को इसके कंपोनेंट कलर्स में स्प्लिट कर दे, तो इस प्रोसेस को बोला जाता है डिस्पर्जन। और इसके लिए हमने क्लास सेवन साइंस में ही पढ़ा था कि हम यूज़ करते हैं प्रिज्म। तो प्रिज्म के थ्रू जब वाइट लाइट पास करती है तो वो अपने असली रंग दिखा देती है, that is it is made up of seven colours, ये पता चल जाता है। इसको हम एक एक्टिविटी से भी पढ़ सकते हैं। आइए देखें देखें। तो get a plane mirror of suitable size, place it in a bowl with water. तो जो बोल है जिसमें वाटर है उसमें मैंने एक प्लेन मिरर रखा और यहाँ से डायरेक्ट सनलाइट उस पर पड़ रही है। क्या होगा, ये जो वाटर के अंदर ये जो प्लेन मिरर है ये प्रिज्म की तरह एक्ट करेगा और स्क्रीन पे मुझे क्या मिल जाएगा, स्क्रीन पे मुझे मेरे सेवन कलर्स मिल जाएंगे। So reflected light will be seen to have many colors because this has acted as a prism. और ये splitting of light into its colors is known as, जैसे कि अभी अभी हमने पढ़ा, डिस्पर्जन। और ये इसका एग्जाम्पल तो हम देखते ही हैं, रेनबो। यहाँ पे भी आप एग्जाम्पल देख सकते हैं। This process is known as dispersion. तो I hope this is clear to you. तो हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम इसी चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे। कंप्लीट कोर्स के लिए magnet brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें। हमने इसका प्राइस बहुत ही नॉमिनल रखा है। Till then thank you. Hello everyone, welcome to Magnet Brains. I am Avneet Kaur और आज हम class 8 Science का टॉपिक लाइट इसके बारे में पढ़ेंगे। तो हमने लाइट और रिफ्लेक्शन ऑफ लॉ, रिफ्लेक्शन और लॉज के बारे में पढ़ लिया है और आज हम पढ़ेंगे अबाउट आई, क्योंकि एक हमारी बॉडी का जो पार्ट है जिसके थ्रू हमें सारी चीज़ें विजिबल होती है, that is eye, and therefore it is a very important organ of our body. So eye का क्या फंक्शन होता है ये तो हम सबको पता है, इट परसीव्स थ्रू लाइट। तो अब आई ये फंक्शन कैसे परफॉर्म करती है, इसका क्या डिटेल्ड लॉजिक है, क्या-क्या पार्ट्स हैं जो हमें बाहर से नहीं दिखते बट अंदर होते हैं, आज हम इसके बारे में पूरा पढ़ेंगे।
तो आप आई का एक सिंपल डायग्राम देख सकते हो, यहाँ पे ये सिंपलेस्ट डायग्राम है। तो सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि हम हम आईज़ के बारे में अगर बात करें तो एक वाइट कलर का पार्ट होता है जो हमें दिखाई, जो, जो हमारी आई का सबसे कॉमन पार्ट होता है, जिसके अंदर अगर मैं बात करूँ एक स्फेरिकल पार्ट है जिसको कि हम बोलते हैं आइरिस। और ये जो आउटर मोस्ट कवरिंग है, क्या आप उसका नाम जानते हैं? अगर हाँ तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें। तो आइए डिटेल में पढ़ते हैं। आई की शेप होती है स्फेरिकल और आउटर कोटिंग तो वाइट होती है और इसको क्या बोलते हैं? कॉर्निया। और ट्रांसपेरेंट फ्रंट पार्ट ही होता है कॉर्निया। कॉर्निया के पीछे अगर मैं बात करूं, कॉर्निया के पीछे होता है हमारा आइरिस। आइरिस के अंदर जो है होता है प्यूपिल। तो आइरिस जो है वो जो हमारी आई बॉल वाला पार्ट है उसको एक्चुअली में हम आइरिस बोलते हैं और उसके अंदर का जो उसका सेंट्रल पार्ट है उसे हम प्यूपिल बोलते हैं। तो I hope these parts are clear to you. Iris के अंदर क्या होता है? प्यूपिल। सो, हम यहाँ देख सकते हैं कि आउटर मोस्ट जो कवरिंग है that is known as cornea और उसके बाद जो है आइरिस है, जो आइरिस है जिसके अंदर की जो मौजूद है वो क्या है? प्यूपिल। तो अभी हमने सिर्फ ये बाहरी हिस्सों के बारे में ही बात करी है, अभी तो हम अंदर के बारे में बात ही नहीं करें। अभी तो जो हमें विजिबल होता है, जो अगर मैं आपको सामने से देखूँ तो मुझे आपके आई में क्या क्या विजिबल होता है, ये तीनों पार्ट्स विजिबल होते हैं। तो अभी तो मैंने इन तीनों के बारे में आपको बताया है, अब मुझे ये अंदर के पार्ट्स के बारे में भी बताना है। उसके पहले हम इन तीनों को ही डिटेल में पढ़ते हैं। तो अगर हम बात करें कॉर्निया के पीछे होता है आइरिस और आइरिस की जो ओपनिंग है उसको हमने बोला प्यूपिल। तो प्यूपिल जो है उसकी उसकी ओपनिंग को कौन कंट्रोल करता है कि प्यूपिल कितना खुलेगा कितना नहीं खुलेगा, उसको कंट्रोल करता है आइरिस। आइरिस कंट्रोल करता है कितनी लाइट आपकी आई में एंटर करेगी। सपोज अगर आप बहुत ही अंधेरी जगह में चले गए जहाँ बहुत ही अंधेरा है, तो आइरिस जो है वो जो है जो है वाइड ओपन हो जाएगा ताकि लाइट ज़्यादा से ज़्यादा एंटर कर पाए। सपोज़ आप एकदम ही किसी ऐसे रूम में चले गए जहाँ बहुत ज़्यादा लाइट है, तो आइरिस अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट कर देगा ताकि कि कम से कम लाइट आ सके। तो depending upon the situation iris controls the amount of light entering in the eye. कौन डिसाइड करता है? आइरिस। आइरिस में एक स्मॉल ओपनिंग होती है नोन एज प्यूपिल। तो अगर मैं आपसे बात करूं, कुछ लोगों की आईज ब्राउन होती हैं, कुछ लोगों की आईज का कलर ग्रीन होता है एंड सो ऑन। ऐसा क्यों होता है? क्या आप बता सकते हैं ये कौन सा पार्ट है जो ये डिसाइड करता है, कौन सा पार्ट है जिसकी वजह से आईज का कलर डिफरेंट होता है? Can you please tell me?
That is iris. Iris ही एक अलग कलर देता है हर एक पर्सन की आईज को। So I hope these outer parts are clear to you. Now what about the light entering through pupil? हमें पता है कि आइरिस अलाउ करता है लाइट को एंटर करने में और जो है कंट्रोल भी करता है कि कितनी लाइट एंटर कर रही है, बट लाइट एंटर तो आइरिस की ओपनिंग प्यूपिल के थ्रू करती है। तो प्यूपिल के बाद लाइट जाती किधर से है? आपको मैं कैसे देख पाऊंगी, आप मुझे कैसे देख पाओगे? इसका अभी तो सिर्फ लाइट एंटर हुई है। What next? Light जो एंटर करती है फिर वो लेंस, हमारी आई के अंदर एक लेंस होता है एंड दिस आई लेंस के थ्रू रिफ्लेक्शन होता है और इमेज बनती है एक स्क्रीन पे जिसको कि हम बोलते हैं रेटिना। तो हमारे आईज के अंदर जो स्क्रीन है that is nothing but retina. तो एक्चुअल स्क्रीन नहीं है ये, यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा सेंसेशंस क्रिएट होते हैं। कहाँ पर? नर्व सेल्स में। रेटिना पे बहुत सारे नर्व सेल्स प्रेजेंट हैं और जैसे ही लाइट यहाँ से यहाँ आती है उन नर्व सेल्स में कुछ कुछ सेंसेशंस होने लगती है और ये सेंसेशंस जो हैं नर्व सेल्स जो फील करते हैं, ये सेंसेशंस नर्व सेल किसको भेज देते हैं? ब्रेन को, थ्रू द ऑप्टिक नर्व्स। और वहाँ पे ब्रेन उसको इंटरप्रेट करता है कि एक्चुअली में आईज ने क्या देखा। तो आई होप ये आउटलाइन आपको क्लियर है। तो आइए अब हम और थोड़ा डिस्कस करते हैं अबाउट द इनर पार्ट्स। तो हमने पढ़ लिया है कि आईज के पीछे ही क्या होता है, आई लेंस होता है और लेंस क्या करता है, वो फोकस करता है लाइट को बैक ऑफ द आई में, जहाँ पे एक लेयर है जिसको कि हम रेटिना बोलते हैं। अब रेटिना में क्या होता है, हमने पढ़ा है नर्व सेल्स होते हैं और ये सेंसेशंस जो है ये नर्व सेल्स जो है ब्रेन तक पहुंचाते हैं वाया द ऑप्टिक नर्व्स। तो आई होप ये डिटेल्ड डायग्राम में आपको समझ में आ रहा है what is pupil, what is cornea, lens, iris and the optic nerves. So this is the diagram of human eye. So I hope this is clear to you. तो अब ये ऑप्टिक नर्व ब्रेन से कनेक्टेड होगी, जहां पे ब्रेन इंटरप्रेट करेगा और इमेज फॉर्म कर लेगा। So I hope this entire thing is clear to you. अब हमारे पास दो टाइप के जो है सेल्स होते हैं, जो दो टाइप के सेल्स होते हैं, एक होते हैं कोन्स और एक होते हैं रॉड्स। तो कोन्स क्या करते हैं, वो ब्राइट लाइट और कलर की तरफ एक्टिव होते हैं। जैसे ही कोई लाइट आई, ब्राइट लाइट आई, तो उसकी तरफ कौन एक्टिव हो जाएंगे, कोन सेल्स। बट अगर मैं रॉड सेल्स की बात करूँ तो वो कब एक्टिव होंगे, जब लाइट बहुत ही डिम आ रही हो, तो रॉड सेल्स एक्टिव हो जाएंगे। तो अब आप क्या बता सकते हैं कलर्स देखने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होगा, जो ब्राइटनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, दैट इज कोन सेल्स। तो I hope this is clear to you. एक ऐसा पॉइंट होता है आई में जैसे कि हम बोलते हैं ब्लाइंड स्पॉट, तो रेटिना पे एक ऐसा पार्ट होता है जो इनएक्टिव होता है, जहाँ से ऑप्टिक नर्व्स कनेक्टेड नहीं होती है, and that is known as blind spot. तो आई होप ये आपको पूरी चीज़ें क्लियर है और ह्यूमन आई की फंक्शनिंग भी आपको क्लियर हो गई है और कैसे ऑप्टिक नर्व्स जो है वो ब्रेन से कनेक्टेड होती है और कैसे इमेज फॉर्म होती है आपको समझ में आ गया है। तो आइए अब हम नेक्स्ट एक्टिविटी एक देखते हैं, जिसमें कि एक मैं बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताऊंगी। आपको ये एक्टिविटी आप अपने घर पे भी कर सकते हैं। सिंपली आपको एक कार्डबोर्ड का पीस लेना है और उसमें दो होल्स बनाने हैं, एक एक थ्रेड उन दोनों होल्स में टांगना है, यानी कि दो थ्रेड वाले कार्डबोर्ड हो गए। एक कार्डबोर्ड पे आप ड्रॉ करेंगे बर्ड और दूसरे कार्डबोर्ड में आप ड्रॉ करेंगे उसका केज। और अब आपको क्या करना है, आपको क्विकली इन दोनों को मूव करना है एक दूसरे की तरफ और एक दूसरे से फिर दूर। So twist the string and make the card twirl rapidly, इस तरीके से ये मूव करना है। <clears throat> तो आपको पता है कि बर्ड अलग है, अलग कार्डबोर्ड पे ड्रॉन है, केज अलग कार्डबोर्ड पे ड्रॉन है, बट आप उस, उससे अगर ट्वर्ल कर ले एक दूसरे के पास ऐसे करें तो आपको एक टाइम के बाद देखने में ऐसा लगेगा कि चिड़िया पिंजरे में चली गई, bird went inside the cage. तो ऐसा है तो नहीं, बर्ड अलग है, केज अलग कार्डबोर्ड पे है, फिर भी हमें ऐसा क्यों लगता है कि बर्ड केज के अंदर चली गई? That is because of our brain, जो कि इंटरप्रेट नहीं कर पाया कि बर्ड अलग है, केज अलग है। जो इमेज बनी वो कैसी बनी कि बर्ड केज के अंदर जा रही है। ऐसा क्यों हुआ? और क्या अब आप समझ पा रहे हैं जब आप मूवीज देखते हैं तो वो क्या होती हैं एक्चुअली में? क्या वो एक्चुअली में इतनी कंटिन्यूअस होती है? क्या सारी मूवी एक ही बार में शूट हो जाती है? नहीं, it is done in parts. And ये इमेजेस जो है, ये सारी इमेजेस जब एक साथ जुड़ जाती है और उन्हें बहुत ही फास्ट स्पीड में अगर मैं प्ले कर दूं तो ऐसा लगता है वो इमेजेस नहीं है, ऐसा लगता है वो वीडियो ही है, जैसे कि अभी हमने बर्ड और केज के केस में देखा। तो ऐसा क्यों होता है, आइए देखते हैं हम इसके पीछे का लॉजिक। सो, एक हमारे ब्रेन में जब एक इमेज फॉर्म होती है, जैसे कि अभी अभी हमने देखा कि पहले वो आई जो है प्यूपिल के थ्रू, आइरिस में प्यूपिल है, प्यूपिल के थ्रू जाती है, फिर आई लेंस से रेटिना पे जाती है, फिर वहाँ पे हमारे जो है नर्व सेल्स होते हैं जो कि ऑप्टिक नर्व्स के थ्रू ब्रेन में इमेज फॉर्म करते हैं और we can see the object. तो ये जो पूरा प्रोसेस है, इसको होने में इम्प्रेशन जो क्रिएट होता है इमेज का, ये वन सिक्सटीन्थ ऑफ अ सेकेंड तक हमारे ब्रेन में रहता है, यानी one by sixteenth of a second तक ये जो है हमारे ब्रेन के अंदर रहेगी वो इमेज।
और अगर मैं बात करूं मूवीज़ में क्या करते हैं, एक टाइम पे सपोज 24 इमेजेस डाल दी तो आपका ब्रेन क्या करेगा, आपके ब्रेन को तो ऐसा लगेगा कि वन बाई सिक्सटीन सेकेंड अभी तो हुआ ही नहीं पूरा और फिर से इमेज आ गई, आती गई, आती गई, आती गई। तो आपके ब्रेन ऐसा इंटरप्रेट करेगा कि वो इमेज नहीं है, वो कंटिन्यूअसली इमेजेस का आना एक वीडियो के फॉर्म में आपका इमेज इंटरप्रेट, आपका ब्रेन इंटरप्रेट करेगा। And this is the concept how movies are made. तो आई होप आपको ये समझ में आ गया कि चिड़िया अलग थी, केज अलग था, बट फिर भी ऐसा क्यों लगा कि चिड़िया केज के अंदर जा रही है, क्यों ऐसा लगा कि ये मोशन हो रहा है, क्यों ऐसा, जब पता है कि दो अलग-अलग इमेजेस है बट मोशन जैसा क्यों दिखाई दिया, एक वीडियो जैसी क्यों दिखाई दी? बिकॉज हमारे ब्रेन में वो इमेज छपी रहती है one by sixteen of a second तक, और अगर उससे ज़्यादा स्पीड में हम इमेजेस डालें तो उससे क्या होगा, एक वीडियो, एक पूरा कंटिन्यूअस फॉर्मेट हमें जो है इंटरप्रेट हम कर पाएंगे। सो, अगर मैं 24 पिक्चर्स पर सेकेंड डालूँ तो क्या होगा, क्या मेरा ब्रेन इंटरप्रेट कर पाएगा? पहली इमेज आई, दूसरी इमेज आई, जल्दी जल्दी सारी इमेजेस आती गई तो क्या बन जाएगा, एक वीडियो बन जाएगा। So this is how movies actually work. तो I hope this is clear to you. अब हम अगर बात करें, हमने अपने आईज के बारे में बात करी, हमने देखा cornea, iris, pupil, but eyelid जो सबसे आउटर मोस्ट पार्ट होता है, जो हमारी डेलिकेट ऑर्गन आई को प्रोटेक्ट करता है, that is eyelid. I am sure आप सब अपने आईलिड को, अ, जा-, मतलब महसूस कर पा रहे होंगे। तो आईलिड क्या करता है, इट्स अ कवरिंग, वो आपकी आईज को प्रोटेक्ट करता है। तो आईलिड प्रोटेक्ट्स द आई। अगर बहुत ज़्यादा लाइट आएगी तो वो एकदम से आंखें बंद हो जाती है, तो that is because eyelid protects the eye. तो आईलिड जो है आईज का जब रोल नहीं होता है, जैसे जैसे हम जब सो रहे होते हैं तो आईलिड आईज को शट कर देते हैं। तो आई एम श्योर ये सब आपने एक्सपीरियंस किया होगा। अब आईज के प्रोटेक्शन के लिए हमें क्या करना चाहिए, हमें एक जब भी हम कोई भी किताब पढ़े तो हमें ये इंस्ट्रक्शन दिया जाता है कि वो किताब हम एकदम पास से ना पढ़ें और एकदम ही दूर से भी ना पढ़ें। तो जो आइडियल डिस्टेंस होता है वो 25 सेंटीमीटर होता है, और अगर आपने उस डिस्टेंस को मेंटेन किया तो कभी भी आप आई डिसीजेस से सफ़र नहीं करेंगे। जैसे कि कुछ लोगों को चश्मा लगा होता है दूर का, दैट इज़ मायोपिया, कुछ लोगों को चश्मा लगा होता है पास का, दैट इज़ हाइपरमेट्रोपिया। तो ये जो दो आई डिसीजेज है ये तभी होती है जब हम अपनी आईज़ को स्ट्रेन कर देते हैं, और अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हमारी आईज़ जो है एकदम परफेक्टली वर्क फंक्शन करेंगी और हमें चश्मा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो दैट इज़ वाई जो सबसे अप्रोप्रिएट डिस्टेंस है दैट इज़ 25 सेंटीमीटर। बट आपने देखा होगा विथ ओल्ड एज कुछ लोगों की जो आई बॉल्स होती है वो क्लाउडी हो जाती है, यानी कि धुंधली हो जाती है, ऐसा लगता है उसमें कुछ शाइन सी आ गई है।
तो ये आपने ऑब्जर्व किया होगा अपने ग्रैंड पेरेंट्स में, तो उनकी आईज कुछ इस तरह की दिखने लग जाती है। So this is a disease known as cataract, और कैटरैक्ट की वजह से धुंधलापन आ जाता है, तो विजिबिलिटी एकदम ही कम हो जाती है। इसीलिए कैटरैक्ट के ऑपरेशन के बारे में भी आपने सुना होगा। तो इसमें क्या करते हैं, वो जो धुंधला सा आई लेंस होता है उसे रिप्लेस कर देते हैं एक आर्टिफिशियल आई लेंस से। तो आई लेंस पे धुंधलापन आ जाने से कैटरैक्ट हो जाता है और उसका ट्रीटमेंट है कैटरैक्ट ऑपरेशन, जिसमें आई लेंस को जो है आर्टिफिशियली चेंज कर दिया जाता है। तो ये जो ओपेक लेंस है, क्योंकि उसमें एक, एक धुंधलापन आ गया तो अब उसके थ्रू तो दिख नहीं पाएगा, तो हमने उसे ओपेक लेंस बोल दिया और आर्टिफिशियल लेंस उसकी जगह पे लगा दिया जाता है। तो जो आपका खुद का आई लेंस है जो कि धुंधला हो गया, उसे रिप्लेस करके आर्टिफिशियल आई लेंस लगा दिया जाता है by by a surgery. How will you take care of your eyes? हमें पता है कि हमें कैरेट खानी चाहिए which is written rich in vitamin A. तो vitamin A rich fruits and foods should be consumed to keep your eyes to function properly. तो आइए देखते हैं। सबसे पहले तो अगर आपकी आंखें कमज़ोर हैं तो स्पेक्टिकल ज़रूर यूज़ करें डॉक्टर की सलाह से। उसके बाद अगर हम बात करें, अगर आप लाइट की कमी में पढ़ाई करते हैं या मोबाइल चलाते हैं तो उससे आपकी आंखों में स्ट्रेन पड़ता है, जिससे कि वो कमज़ोर हो सकती है। उसके अलावा अगर आप अपने फूड इनटेक में प्रॉपर विटामिन्स नहीं ले रहे हैं तो विटामिन ए की कमी हो सकती है और उससे जो डिसीज़ कॉज होता है वो होता है नाइट ब्लाइंडनेस। तो अगर हम बात करें विटामिन ए बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो नाइट ब्लाइंडनेस हो जाएगा। उसके अलावा कुछ भी ऐसा सोर्स जो कि बहुत ज़्यादा लाइट का सोर्स है वो भी आपकी आंखों में डायरेक्टली नहीं पड़ना चाहिए, नहीं तो आपका रेटिना भी ख़राब हो सकता है अगर एकदम से बहुत ज़्यादा लाइट उस पर पड़ जाए। सो, अगर आपके आईज़ में कोई पार्टिकल्स चले जाए तो आप क्या करेंगे? जी हाँ, आपको आइज़ को रब नहीं करना है, आपको बस कोल्ड वाटर से अपनी आइज़ को वॉश करना है। तो आई होप ये कुछ सेफ्टी मेजर्स है जो कि आप लेंगे तो आपकी आईज नॉर्मली फंक्शन करेंगी। So now let's move to the next. तो आ, हम सबको पता है कि कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनका कि आई लेंस कम्प्लीटली डैमेज हो जाता है, उन्हें हम बोलते हैं ब्लाइंड। तो अगर मैं ब्लाइंड लोगों के लिए बात करूँ तो लुइस ब्रेल नाम के साइंटिस्ट ने एक ब्रेल स्क्रिप्ट बनाई थी, जिसका कि एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर लाया है।
तो इस एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं सी को इस तरीके से डॉट्स और डैशेस से डिनोट किया गया है, ए को इस तरीके से, टी को इस तरीके से। तो क्योंकि जो लोग ब्लाइंड होते हैं वो देख नहीं सकते, इसीलिए वो इन पैटर्न्स को टच करके स्पेयर्स और डैशेस को फील कर कर ये बता सकते हैं कि ये सी लिखा है, ये बता सकते हैं कि ये ए लिखा है, and then they can form a word. जैसे कि अगर मैं बात करूँ एंड के लिए ये, अ, ये वाले आपके स्क्रिप्ट्स है, कॉमा के लिए ये है, तो उनको ये वाले स्क्रिप्ट्स लर्न कराए जाते हैं और इसको ही हम बोलते हैं ब्रेल। तो Braille language is that of blind people. So इसमें 63 डॉट पैटर्न्स होते हैं और कैरेक्टर्स होते हैं जो कि विजुअली चैलेंज्ड यानी कि ब्लाइंड पीपल के काम आता है। तो उनको क्या करना पड़ता है, इनको लर्न करना पड़ता है और फिर टच कर कर वो क्या कर सकते हैं, वो उन्हें जो है, अ, टच करने के बाद वो रियलाइज़ कर सकते हैं कि वो किसका सिंबल है और फिर वो रीड भी कर सकते हैं। एंड ये जो ब्रेल टेक्स्ट है इसको हम हाथ से भी लिख सकते हैं या फिर हम इसको टाइपराइटर से भी टाइप कर सकते हैं। So I hope this is clear to you कि ये जो ब्रेल सिस्टम है ये केवल विजुअली इम्पेयर्ड या विजुअली चैलेंज लोगों के ही काम आता है। It was given by Louis Braille. So this completes your chapter. तो इसके नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर के, अ, NCERT solutions को डिस्कस करेंगे। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें, हमने इसका प्राइस काफ़ी नॉमिनल रखा है। Till then thank you. Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे लाइट। ये class 8 Science का टॉपिक है और आज हम इसके NCERT solutions को डिस्कस करेंगे। सो, हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। Suppose you are in a dark room, can you see the objects in the room? Can you see the objects outside the room? Explain. तो अगर आप एक डार्क रूम में हैं तो आपको पता है कि वहाँ बिल्कुल भी लाइट नहीं है। तो अगर वहाँ पे जो सारे ऑब्जेक्ट्स पड़े हैं उन पर लाइट पड़ेगी नहीं और लाइट रिफ्लेक्ट नहीं होगी तो वो आपको दिखेंगे कैसे? क्योंकि आपको तो पता है ऑब्जेक्ट्स हमें उसी तरीके से दिखते हैं जब या तो वो लाइट एमिट करें या फिर रिफ्लेक्ट करें। तो डार्कनेस में तो ये दोनों ही चीज़ें पॉसिबल नहीं है। बट अगर डार्क रूम से मैं बाहर देखूं लाइटेड रूम की तरफ तो वहाँ पे जो ऑब्जेक्ट्स हैं उन पे लाइट पड़ रही है और वो उन लाइट को रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, इसीलिए वो विजिबल हो जाएंगे। Differentiate between regular and diffuse reflection.
Does diffuse reflection means failure of laws of reflection? तो रेगुलर, uh, रिफ्लेक्शन और डिफ्यूज रिफ्लेक्शन, जिसको इरेगुलर रिफ्लेक्शन भी बोलते हैं, उनमें ये डिफरेंस है कि रेगुलर रिफ्लेक्शन रेगुलर सरफेस के थ्रू होता है, यानी कि इस केस में क्या होता है, जो हमारा सरफेस है वो स्मूथ होता है। और अगर मैं इरेगुलर या फिर डिफ्यूज रिफ्लेक्शन की बात करूँ तो इरेगुलर सरफेस से जो रिफ्लेक्शन होता है उसे हम डिफ्यूज्ड या इरेगुलर रिफ्लेक्शन बोलते हैं। उसके अलावा इरेगुलर, उसके अलावा रेगुलर रिफ्लेक्शन में जो एंग-, जो हमारी इंसिडेंट रेज होंगी, अगर वो एक दूसरे के पैरेलल है तो रिफ्लेक्टेड रेज भी एक दूसरे के पैरेलल होंगी, काफ़ी सिमेट्रिकल तरीके से होगा। बट डिफ्यूज रिफ्लेक्शन में क्या होगा कि जो आपकी रेज है वो एक दूसरे से पैरेलल नहीं हो पाएंगी इंसिडेंट रे, और रिफ्लेक्टेड रे भी एक दूसरे से पैरेलल नहीं होंगी। तो क्या इसका ये मतलब है कि लॉज ऑफ डिफ्यूजन जो है वो वैलिड नहीं है? जी नहीं, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन हमेशा वैलिड है, क्योंकि angle of incidence would be equal to angle of reflection. Why? Because this is very standard कि आपके जो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन है they have to be followed. But अगर मैं बात करूं ये सारी रेज अलग-अलग, अ, तरीके से इरेगुलर सरफेस से टकरा रही है, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस सारे अलग होंगे और वो रिस्पेक्टिवली एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के बराबर होंगे। तो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, अ, जो है वो अभी भी वैलिड है, चाहे डिफ्यूज रिफ्लेक्शन हो चाहे रेगुलर रिफ्लेक्शन हो। बट यहाँ पर हम देखते हैं कि रेज पैरेलल होती है और यहाँ पर हम रेज देखते हैं जो एक दूसरे से पैरेलल नहीं है। Mention against each of the following whether regular diffuse reflection will take place. तो polished wooden table, polished है तो regular surface होगा, therefore regular reflection. But chalk powder जो है वो तो regular नहीं होता है, इसलिए वहाँ जो reflection होगा that will be diffused reflection. Cardboard surface भी again अगर हम छुए तो खुरदुरा सा होता है, so diffused reflection. Marble floor with water spread on it, तो मार्बल फ्लोर तो बहुत ही स्मूथ होता है, तो स्मूथ सरफेस से हमेशा रेगुलर रिफ्लेक्शन होगा। अगेन मिरर की बात करूँ तो मिरर भी एक पॉलिश्ड सरफेस होता है, प्लेन सरफेस होता है, तो उसमें भी अगेन रेगुलर रिफ्लेक्शन होगा। Piece of paper again diffuse reflection. तो ये सारे केसेस में हमने देखा कि, अ, जो स्मूथ सरफेसेस है उनमें डेफिनेटली जो है रेगुलर रिफ्लेक्शन होगा, otherwise diffuse reflection. State the laws of reflection. तो हमने पढ़ा था कि इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और normal all lie in the same plane as the mirror और as the reflecting surface, and angle of incidence is equals to angle of reflection. So ये हमारे दो लॉज हैं।
Describe an activity to show that incident ray, reflected ray and normal at the point of incidence lie in same plane. जी हाँ, ये एक्टिविटी आप अपने जो है फिजिक्स लैब में जाकर परफॉर्म कर सकते हैं, जहाँ पे आप एक शीट ऑफ पेपर लेंगे, वहाँ पर आप एक मिरर प्लेस करेंगे, प्लेन मिरर, और वहाँ से इंसिडेंट रे को मार्क करेंगे, नॉर्मल ड्रॉ करेंगे एंड रिफ्लेक्टेड रे ड्रॉ करेंगे, तो आप पाएंगे कि all these three lie in the same plane. So I am sure you can do this activity in your physics lab. Fill in the blanks. One, a person standing 1 meter in front of the plane mirror seems to be dash meter away from his image. तो हमें पता है कि जितना दूर वो यहाँ पर्सन है मिरर से, उतना ही पीछे उसकी इमेज होगी। तो पर्सन और इमेज के बीच में तो डिस्टेंस डबल हो जाएगा, यानी कि आपका आंसर हो जाएगा 2 meters. If you touch your dash with ear with right hand in the front of a plane mirror, it will be seen in the mirror that your right ear is touched with your, तो अगर लेफ्ट ईयर को टच करूंगी तो वो राइट हैंड से दिखेगा और राइट ईयर को टच करूंगी तो वो लेफ्ट हैंड से दिखेगा। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया कि ये प्रोसेस को बोलते क्या है, लैटरल इन्वर्जन, जो कि प्लेन मिरर से होता है रिफ्लेक्शन के दौरान। The size of the pupil becomes dash when you are in dim light. तो डिम लाइट में प्यूपिल क्या चाहेगा कि लाइट बहुत ज़्यादा आ सके, क्योंकि लाइट ऑलरेडी डिम है, तो इसलिए वो अपना साइज इंक्रीज कर लेगा। वेरएज अगर मैं बोलूँ ब्राइटनेस अगर बहुत ज़्यादा होगी तो प्यूपिल अपना साइज कॉन्ट्रैक्ट कर लेगा ताकि लाइट आ ना पाए। Night birds have dash cones than rods in their eyes. तो उनके पास लेस कोन्स होंगे। क्यों? क्योंकि कोन्स तो ब्राइटनेस और कलर देखने के काम आते हैं, और जो बर्ड्स नाइट में जागते हैं उनके पास तो रॉड्स होंगे ताकि वो डिम लाइट में भी देख सकें। सो आई होप ये आपको क्लियर है। Angle of incidence is equal to the angle of reflection. ये हमेशा ही होता है बिकॉज ये तो law of, uh, laws of reflection का एक लॉ है, तो it's always true, that is A option. Image formed by a plane mirror is, तो हमें पता है प्लेन मिरर जो इमेज फॉर्म करती है वो वर्चुअल होती है और वो उतना ही बिहाइंड द मिरर होता है जितना कि object in front of the mirror होता है। उसके अलावा उसका साइज भी सेम होता है ऑब्जेक्ट का इमेज से। तो लेट्स कंपेयर। तो इसके हिसाब से हमें बी पॉइंट सबसे अप्रोप्रिएट लग रहा है। तो आई होप प्लेन मिरर से जो इमेज बनती है उसकी एक कैरेक्टरिस्टिक्स भी आपको समझ में आ गई हो। इसके अलावा वो लैटरली इन्वर्टेड भी होती है, वो भी हम यहाँ बी ऑप्शन में ऐड कर सकते हैं। Describe the construction of a kaleidoscope. तो हम ये देख चुके हैं कि कैलाइडोस्कोप एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो हमें डिफरेंट डिफरेंट ब्यूटीफुल पैटर्न्स दिखाता है। कैसे?
ऐसे कि हम उसे डिज़ाइन करते हैं, हम उसे घर पे भी बना सकते हैं और ये हमने वीडियो लेक्चर्स में भी देखा है जब हम ये चैप्टर पढ़ रहे थे। तो आइए मैं एक और बार आपको बताती हूँ कि कैसे आप अपना कैलाइडोस्कोप बना सकते हैं। उसके लिए आपको तीन प्लेन मिरर्स लेने हैं और उनको इस तरीके से अरेंज करना in the form of a prism. जैसे ही वो अरेंज हो गए उन्हें आपको ज्वाइन करना है और एक लॉन्ग सिलेंड्रिकल कार्डबोर्ड ट्यूब में या कार्डबोर्ड में आपको उनको पुट कर देना है। उसके बाद एक एंड पे आपको कार्डबोर्ड लगाना है जहाँ पे आप एक होल करेंगे जिसके थ्रू आप देख सकें, और दूसरे एंड पे आप एक मिरर लगाएंगे जिसे आप क्लोज कर सकें। उसके पहले आप उसमें colourful, uh, pieces of glass add कर देंगे जिस, जो कि आपको डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न्स शो करेंगे ऑन मूविंग। तो अब जब आप उस होल के थ्रू ऑब्जर्व करेंगे तो आपको डिफरेंट पैटर्न्स दिखाई देंगे जो कि एक्चुअली में होता है ड्यू टू मल्टीपल रिफ्लेक्शंस, और यही प्रिंसिपल है कैलाइडोस्कोप का। Draw the labelled sketch of human eye. तो हमें पता है कि ह्यूमन आई में कॉर्निया होगा, आइरिस होगा, प्यूपिल होगा, ये तो आउटर भी हमें दिखाई देते हैं। अंदर जो होता है that is your eye lens, and eye lens के बाद जो यहाँ होती है लेयर दैट इज रेटिना, और रेटिना के बाद यहाँ ऑप्टिक नर्व्स होती हैं जो कि ब्रेन में सिग्नल जो है पहुँचा देती है। और वो कैसे करती है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे नर्व सेल्स होते हैं। तो आई एम श्योर आप एक ह्यूमन आई का डायग्राम ज़रूर बना पाएंगे। Now next question, Gurmeet wanted to perform activity 6.8 using a laser torch. His, her teacher advised not to do so. Can you explain the basis of teacher's advice? तो लेज़र लाइट जो होती है उसकी इंटेंसिटी बहुत ही ज़्यादा होती है, और अगर लेज़र लाइट एकदम से आंखों पे पड़ेगी तो क्या होगा? ऐसा भी हो सकता है कि आई लेंस से बहुत ज़्यादा लाइट जो है वो रेटिना पर चली जाए और रेटिना जो है वो डैमेज हो जाए, उसमें जो मौजूद नर्व सेल्स हैं वो ख़राब हो जाए। तो दैट इज़ वाई टीचर ने जो एडवाइस किया है वो इसीलिए किया है ताकि इंटेंसिटी ऑफ लाइट ज़्यादा ना एंटर करे, ताकि किसी भी तरीके से ब्लाइंडनेस ना कॉज हो सके। So I hope this is clear. तभी हम लेज़र बीम पे डायरेक्टली नहीं देखते। Explain how will you take care of your eyes. तो सबसे पहले तो आपको आपका रीडिंग डिस्टेंस 25 सेंटीमीटर्स रखना चाहिए, which is optimum distance. Next आप क्या कर सकते हैं, विटामिन ए रिच फूड्स खा सकते हैं, फ्रूट्स खा सकते हैं।
थर्ड, आपको आपकी आईज में बहुत ज़्यादा लाइट नहीं आने देना है, तो ऐसी जगहों पे नहीं जाना चाहिए जहाँ बहुत ज़्यादा डायरेक्ट लाइट आपके आईज को जो है स्ट्रेन कॉज कर सके। सिमिलरली बहुत ज़्यादा डिम लाइट में जो है स्टडी नहीं करना चाहिए, वहाँ वरना हमें, अ, जो है आई डिसीजेज हो सकते हैं, like, uh, which, which we can, in which case we have to use spectacles, that is myopia and hypermetropia. तो इन कुछ तरीकों से आप डेफिनेटली अपनी आईज को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो I hope these are clear. What is the angle of incidence of a light ray if the reflected ray is at an angle of 45 degree to the incident ray? तो अब उन्होंने ये कहा कि इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड, और हमें पता है बीच में नॉर्मल होता है, तो अब वो ये कह रहे हैं कि इन दोनों के बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री है, और हमें तो पता है एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन एक दूसरे के बराबर होता है as per the laws of reflection. तो क्या आपको लगता है अगर टोटल 90 है तो आधा आधा कितना होगा, 45 डिग्रीज। तो जी हाँ, आपका आंसर है कि both of these are equal and equal to 45 degrees. So this is because they are both equal to each other. So I hope this is clear. How many images of a candle will be formed if it's placed between two parallel mirrors separated by 40 centimeter? तो अगर मैंने 40 सेंटीमीटर से दो मिरर्स को सेपरेट किया और वहाँ पे मैंने पैरेलली उन्हें रखा और बीच में एक कैंडल रखी है तो क्या होगा, मल्टीपल रिफ्लेक्शंस होंगे जिसके की वजह से कैंडल की बहुत सारी इमेजेस मुझे दिखाई देंगी। So this process which is involved over here is multiple reflection. So you can see, you can see that multiple and infinite images would be formed due to multiple reflections. Two mirrors meet at right angles. ठीक है भाई, दो मिरर्स को हमने एक दूसरे से राइट एंगल पे रखा है, तो हमें ये बोल दिया गया कि ये जो एंगल है वो कितना है, 90 डिग्री है। तो अगर ये एंगल 90 डिग्री है और ये एंगल जो है उन्होंने बोला है a ray of light is incident on one at 30 degree, तो ये रे ऑफ लाइट मैंने इंसिडेंट कर दिया 30 डिग्री पे। अब वो ये बोल रहे हैं कि draw the reflected ray from the second mirror, यानी कि मुझे ये जो सेकेंड मिरर है ये फर्स्ट मिरर है, इस पे 30 डिग्री है तो या, यहाँ से आएगी, टकराएगी, यहाँ टकराएगी और यहाँ से जाएगी। तो यहाँ से जो रिफ्लेक्टेड रे है उसका एंगल कितना होगा ये पूछा है। तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, एक डिफिकल्ट क्वेश्चन है। तो आइए देखते हैं हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे। तो हमें एक चीज़ तो पता है कि ये एंगल ऑफ ये जो इंसिडेंट रे है इसका एंगल ऑफ इंसिडेंस 30 डिग्री है, तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी कितना होगा, जी हाँ 30 degree as per the laws of reflection. तो एक बात तो तय हो गई कि ये वाला जो एंगल है ये कितना है, 30 डिग्री।
अच्छा, बट हमें ये भी पता है कि नॉर्मल और इस सरफेस का जो एंगल है वो भी normal is always 90 degree to the surface. तो अगर ये जो एंगल है ये 90 डिग्री है जिसमें से ये 30 है तो ये कितना होगा? डेफिनेटली आप बता सकते हैं ये होगा 60 डिग्री। तो 90 में से 30 माइनस किया तो 60 आया। अब अगर मैं ध्यान से देखूं तो ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें एक 90 डिग्री एंगल है, एक 60 डिग्री है। तो क्या ये थर्ड एंगल आप निकाल सकते हैं? जी हाँ, 180 में से माइनस कर दीजिए। तो जब मैंने इसको 180 में से माइनस किया तो ये आ गया 30 डिग्री। अब ये रे जो यहाँ इंसिडेंट हुई मिरर 2 पे, ये रिफ्लेक्ट भी करेगी और हमें इसी का तो एंगल निकालना है। तो वो करने से पहले हमें क्या ड्रॉ करना होगा? नॉर्मल। तो हमने ये नॉर्मल ड्रॉ कर लिया। तो अब क्या आप मुझे बता सकते हैं ये नॉर्मल इस सरफेस से 90 डिग्री पे होगा? जी हाँ। तो अगर ये पूरा एंगल 90 डिग्री है तो ये वाला एंगल कितना हो गया? 60 डिग्री। और अगर ये एंगल 60 डिग्री हुआ, जो कि एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया यहाँ पर, तो ये रिफ्लेक्टेड एंगल भी कितना होगा friends? 60 degree. So your answer is 60 degrees. तो आप ये देख पा रहे हैं कि जो इंसिडेंट रे मिरर 1 के लिए है वो रिफ्लेक्टेड रे जो मिरर 1 के लिए है वो इंसिडेंट रे है मिरर 2 के लिए। तो रिफ्लेक्टेड रे क्या होगी? ऐसी होगी, और वो कितने एंगल पे होगी? एंगल तो बराबर ही होता है as per the laws of reflection. So your answer is 60 degree. तो I hope this is clear to you. हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे class 8 Science का। Till then thank you.